सूरजपाल जी लिखते हैं, 18 इयर्स पुराना नाइटफॉल, स्वप्न दोष, धातु रोग बंद करने का वीडियो प्लीज। सूरजपाल जी 18 इयर्स हो गए, आज तक ठीक नहीं हुए आप। क्या हुआ? किसी एलोपैथिक डॉक्टर को जाके नहीं दिखाया? क्योंकि सभी लोग ये तो कहते हैं कि हैंड प्रैक्टिस करो, उससे तो कोई नुकसान होता ही नहीं। ये तो कुआं है, जितना मर्जी पानी निकाले जाओ नीचे से और आ जाता है, इससे तो शक्ति का नुकसान होता ही नहीं, ये तो शक्ति खराब होती ही नहीं, ये तो आदमी पूरा मर्द बना रहता है, ये तो एक नेचुरल प्रक्रिया है, सभी करते हैं। तो अब आपने ये की और आपका ये हाल हुआ, तो आपने डॉक्टर से नहीं पूछा कि डॉक्टर साहब मैंने ये किया था, अब ठीक ही कर दो कृपया ऐसे? आपने भी बहुत सारे पापड़ बेले होंगे, 18 साल है, 18 साल से आपको ये प्रॉब्लम है, शक्तिहीन हो रहे हो, 18 साल से आपका ये बुरा हाल है, तो फिर डॉक्टर आपको ठीक क्यों नहीं कर पाए? इसका मतलब ये चीज़ें आदमी बिगाड़ तो लेता है और बाद में ये लेने के देने जब पड़ते हैं तो आपको पड़ते हैं। अति हर चीज़ की विष है, जहर है, अति नहीं करनी चाहिए। आपने अति की है, इस वजह से आपके द्वार खुल गए और वीर्य बाहर निकले ही जा रहा है, उसको आप रोक नहीं पा रहे। और कल को पत्नी के लायक नहीं रहता आदमी, और फिर वो कहता है जी मेरी पत्नी जो है वो, मेरी पत्नी कहती है कि तुम किसी लायक नहीं बचे। तो मैं आपके माध्यम से बाकी लोग जो वीडियो देख रहे हैं उनको भी ये संदेश देना चाहता हूँ कि मेरे भाई, हाथ जोड़कर कहता हूँ, दूसरे के कहने से अपने घर में आग नहीं लगाते। कोई आपको लाख समझाए इससे कुछ नहीं होता, वो ये तो नेचुरल है, वो कर लो इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, और ये तो सभी करते हैं, कौन बचा है जिसने ऐसा नहीं किया। जीवन तुम्हारा है। कोई तुम्हें कहे कि नोट फाड़ दे कुछ नहीं होता, नोट तो तुम्हारे हैं, अपने नोट क्यों खराब करते हो? कल शादीशुदा जिंदगी अच्छी जीना चाहते हो या सूरजपाल की तरह आपकी भी जिंदगी खराब हो जाए, फिर कौन डॉक्टर आपकी मदद करेगा, फिर क्या करोगे, फिर कैसे बचोगे? तो मेरे भाई हाथ जोड़ के बोलता हूं, अपने वीर्य रूपी अनमोल खजाने को खराब ना करो। आप मुझे बताएं, पेड़ किससे पैदा होता है? बीज से। बीज खराब होगा तो पेड़ बढ़िया पैदा होगा? नहीं होगा ना। तो आप मुझे ये बताएं, जब आपका बीज, आपका बीज क्या है? वीर्य ही तो आपका बीज है। वीर्य खराब होगा, आपके बच्चे कैसे पैदा होंगे? आपके बच्चे तंदुरुस्त पैदा होंगे या वो भी थोड़ी थोड़ी देर बाद बीमार होते रहेंगे? कभी सर्दी होगी, कभी जुकाम हो गया, कभी इम्यूनिटी नहीं है, कभी खांसी होगी, कभी ये वायरस, कभी ये कुछ। आज वैसे ही खाना पीना खराब है इंसान का, ताकत शरीर में है नहीं, ऊपर से जो थोड़ी बहुत है वो भी आप हाथों से गलत काम करके खराब कर दो, तो क्या ये सही है? आप बताएं, सही है?
नहीं है तो फिर अभी सुधर जाओ। जो हो गया हो गया। नहीं कोई समझाने वाला था, बड़ा बूढ़ा कोई समझाने वाला नहीं था, कोई देसी वैद्य जी नहीं मिले, किसी ने सही राय नहीं दी, कोई बात नहीं। जब जागो तभी सवेरा, आज से सुधरो, आज से मत करना। अब रही इलाज की बात सूरजपाल जी आपके लिए, अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको तरीका बता रहा हूं। एक तो हर रोज सवेरे उठ के पहले तो लौकी का जूस पीना है एक गिलास रोज, क्योंकि मुझे आपके पेट की गर्मी शांत करनी है, आपका पेट खराब हो गया पूरी तरह से, आपका मसाना बिगड़ा हुआ है, पहले पेट को ठीक करते हैं सबसे पहले। तो सुबह उठते ही एक गिलास आपको लौकी का जूस पीना है। लौकी कड़वी मत हो, इसलिए लौकी को काट के पहले चबाकर चेक कर लेना, अगर कड़वी ना हो तो उसी का जूस निकालना, कड़वी हो तो लौकी का लालच मत करना पैसों का, लौकी को फेंक देना क्योंकि उसमें इंजेक्शन लगा हुआ है, वो उल्टा नुकसान भी दे सकती है और कई बार कड़वी लौकी का जूस पीने से लोग मर चुके हैं। इसलिए लौकी जो है, लौकी का जूस सभी को बोल रहा हूं, सभी सुन लेना, कभी भी लौकी का जूस निकालना हो तो लौकी कड़वी नहीं होनी चाहिए, पहले चेक करके फिर निकालना। अब दूसरा आपको एक आयुर्वेदिक तरीका बता रहा हूं, आप किसी भी पंसारी की दुकान पर जाएं और एक किलो ताल मखाना ले आएं, उसको पिसवा लेना और आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम को, एक गिलास पानी से सुबह, एक गिलास पानी से शाम को ये खाना शुरू करो। भगवान ने चाहा तो इससे आपका वीर्य गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। धीरे धीरे स्वपन दोष, धात, जो आपको कमजोरी आ रही है वो ठीक होना शुरू हो जाएगी। तब जाकर धीरे धीरे शरीर में ताकत संचय होनी शुरू होगी, धातु जो बह रही है वो बहनी बंद होगी और रुकेगी। अगर फिर भी अगर आपको कोई सलाह लेनी हो तो हमारा फ़ोन नंबर भी है, आप फ़ोन पर भी फ़ोन करके सलाह ले सकते हैं। वो आपसे पैसे नहीं लेंगे, आपको पूरा राइट ज्ञान देंगे और सही समझ देंगे। कभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन हो तो आप पूछ लेना फ़ोन करके। लेकिन अब आपके माध्यम से बाकी लोगों को, आप काफ़ी हिम्मती आदमी हो जो आपने इस तरह का प्रश्न पूछा है और मुझे अच्छा लगा कि कम से कम आप अपने थ्रू चार भाइयों का भला और कर रहे हो, किसी और का भी भला होगा। क्योंकि देखो, अगर एक आदमी को चोट लगे या आपको पता लगे आगे तेल बिखरा पड़ा, मेरी बाइक फिसल गई, तो आप पीछे आने वाले लोगों को तो इशारा कर सकते हो ना, तेल बिखरा पड़ा कहीं आपकी बाइक ना फिसल जाए। आगे अगर खड्डा हो और आपको लगे नुकसान हो गया और कुछ कोई गिरकर मर सकता है, या आगे धुंध हो और एक्सीडेंट हो रहा हो, तो हम लोगों को बचाने के लिए कहते हैं रुक जा रुक जा रुक जा भैया, एक बार धुंध है, आगे एक्सीडेंट हुआ पड़ा, बच के चलना, नहीं तो सभी की गाड़ियां ठुकती जाती ठुकती जाती, एक्सीडेंट्स पे एक्सीडेंट होते रहते हैं। तो इसलिए आपने एक अच्छा काम किया है, आपने लोगों को भी आगाह करने का, लोगों को भी सावधान करने का काम किया है, इसलिए आपके माध्यम से बहुत लोगों को शिक्षा मिलेगी। और जो मैंने तरीका बताया है वो आप करना शुरू करो, भगवान भली करेगा, आप पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे।
Sanyasi Ayurveda.